हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 22 सितंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम कल के टॉपिक को जो है रिवाइज करेंगे। कल का क्या टॉपिक था? तो विभिन्न राज्यों के लोक नृत्य। तो याद रखेंगे ओडिशा से कौन-कौन से लोक नृत्य हैं। तो सावरी है, घुमरा, पेनका और मुनारी। राजस्थान की बात करें तो घूमर है, चक्री, गणगौर, ये राजस्थान के लोक नृत्य हैं। तमिलनाडु की बात की जाए तो कुमी, कोलट्टम और कावड़ी, ये तमिलनाडु के लोक नृत्य हैं। उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो नौटंकी, रासलीला और कजरी, ये किससे संबंधित हैं? ये उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य हैं। झारखंड की अगर बात करें तो अलकप, अग्नि नृत्य और पाइका और डोमकच नृत्य, ये जो है झारखंड के लोक नृत्य हैं। छत्तीसगढ़ की बात करें तो गौरमारिया हो गया, पंडवानी है, वेदमती और कापालिक नृत्य, ये छत्तीसगढ़ के लोक नृत्य हैं। मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो जवारा है, जवारा है, मटकी है, आड़ा है और सेल भदोनी, ये जो नृत्य हैं ये मध्य प्रदेश के लोक नृत्य हैं। आंध्र प्रदेश की बात करें तो कुचिपुड़ी हो गया, भामा कल्पम हो गया, कोलाट्टम हो गया, ये आंध्र प्रदेश के लोक नृत्य हैं। असम की बात करें तो बिहू है, महारस, खेल गोपाल, बिछुआ, ये असम के लोक नृत्य हैं। और दोस्तों इनमें से आपको बता दें कि जो आंध्र प्रदेश है यहाँ से जो कुचिपुड़ी है ये मैक्सिमम बार क्वेश्चन जो है पूछा गया है। आंध्र प्रदेश से अगर पूछा जाता है तो अधिकतर कुचिपुड़ी ही पूछा जाता है, इसे याद रखेंगे। असम से बिहू पूछा जाता है, याद रखेंगे। बिहार की बात करें तो बखो बैखन और जाट जटिन, ये बिहार के लोक नृत्य हैं। गुजरात की बात करें तो गरबा और भवई, और इनमें से गरबा इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया। हरियाणा की बात करें बात करें तो झूमर हो गया, फाग हो गया और दाफ, ये हरियाणा से संबंधित है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो झोरा है, झरही है, धामन और महासू, ये हिमाचल प्रदेश के लोक नृत्य हैं। जम्मू और कश्मीर की बात करें तो रऊफ, हिकत और दमाली, इसमें दोस्तों रऊफ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। कर्नाटक की बात करें तो यक्षगान है, कुनिथा और लंबी, इनमें से यक्षगान मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। केरल की बात करें तो ओट्टम, थुलाल और कैकोटिकली, ये केरल से संबंधित हैं। महाराष्ट्र की अगर बात करें तो लावड़ी, नकाटा और कोली, ये महाराष्ट्र के लोक नृत्य हैं। और दोस्तों जो लोक नृत्य वाला टॉपिक है, कल भी आपको बताया था कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लगभग सभी एग्जाम्स में यहाँ से एक क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिलता है। कई बार जो क्वेश्चन है यहाँ से आपके यूपी टेट में पूछे गए हैं, जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है। इसके अलावा कई बार क्वेश्चन जो है यहाँ से आपका जो सी टेट होता है उसमें भी क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। इसके अलावा एसएससी हो, इसके अलावा यूपी से यूपी आपका पीएससी हो या आरओ एआरओ हो, तो ये जितने भी एग्जाम्स में सभी में जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक अच्छे से याद रखेंगे। तो शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर्स का सेशन। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहां पर प्रस्तावित देश की पहली फ्लैटेड फैक्ट्री परिसर का वर्चुअली शिलान्यास किया? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, आगरा में। अगला है, उत्तर प्रदेश के किस मंडल में नंदी अभ्यारण्य बनाए जाने की पहल की जा रही है? Option number A correct, Moradabad मंडल में। दोस्तों यूपी करंट अफेयर्स की लास्ट एट मंथ की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इसकी PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें हमने जनवरी 2022 से लेकर के अगस्त 2022 तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो है कवर किया है। और दोस्तों एक स्टूडेंट्स का कमेंट था, दो स्टूडेंट्स के कमेंट थे कि जो यूपी करंट अफेयर्स का मैराथन है उसे करवा दीजिए। तो लास्ट एट मंथ का जो करंट अफेयर्स का वीडियो है वो चैनल पर अपलोड है और आप जो है उसे जा कर के देख सकते हैं। और दोस्तों इस PDF को अगर डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में स्थित नंजरायण टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में घोषित किया गया? ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट होगा बी, तमिलनाडु। अगला है, डिजिटल एड्रेस के साथ देश का पहला स्मार्ट सिटी कौन सा शहर बनेगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, इंदौर। अगला है, किस राज्य में स्थित दौलताबाद किले का नाम बदल करके देवगिरी किला करने की घोषणा की गई? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, महाराष्ट्र में स्थित। अगला है, यूपीएल किस राज्य में क्लीन मैक्स के साथ मिलकर हाइब्रिड सौर पावर परियोजना की स्थापना करेगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, गुजरात के साथ मिलकर के। अगला है, हाल ही में कारगिल अंतर्राष्ट्रीय मैराथन का उद्घाटन किसने किया? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, जनरल मनोज पांडे ने। अगला है, हाल ही में मणिपुर के मुख्यमंत्री ने जन शिकायतों के समाधान के लिए किस वेब पोर्टल को लॉन्च किया? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, सीएम द हैसी वेब पोर्टल। अगला है, हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने कम्युनिटी पुलिसिंग पहल वी केयर शुरू की है? तो जो वी केयर पहल है ये दिल्ली सरकार ने शुरू की है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाए जाने का प्रस्ताव पेश किया गया? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, उन्नाव में। दोस्तों उत्तर प्रदेश के उन्नाव में जो नवाबगंज एक शहर है, तो वहाँ पर जो है जो जेवर में एयरपोर्ट बनाया गया है उससे भी बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जाएगा।
जो एयरपोर्ट है इसको बनाने के लेकर के प्रस्ताव भी पेश किया गया है और एयरपोर्ट बनने के लिए लगभग दस हज़ार एकड़ ज़मीन की ज़रूरत होगी और ज़मीन को चिन्हित करने का भी काम शुरू कर दिया गया। दोस्तों, नवाबगंज के पास इंटरनेशनल एयरपोर्ट क्यों बनाया जा रहा है, क्या वजह है? तो इसे बनाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अमौसी एयरपोर्ट का जो अमौसी एयरपोर्ट है उसका अब विस्तार नहीं किया जा सकता है, तो इसी वजह से इस नए एयरपोर्ट को बनाया जाएगा। कहाँ पे याद रखेंगे, उन्नाव जिले के नवाबगंज में। और इसकी विशेषता क्या रहेगी? तो इसकी विशेषता ये रहेगी कि ये जो जेवर में एयरपोर्ट बना है इंटरनेशनल एयरपोर्ट, उससे भी बड़ा होगा। ठीक, तो याद रखेंगे सबसे बड़ा एयरपोर्ट हमारे देश का कहाँ पर हो जाएगा? उन्नाव जिले के नवाबगंज में। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश सरकार ने आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, बाल पिटारा ऐप। दोस्तों, आंगनबाड़ी केंद्रों में जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो भी अब ऑनलाइन माध्यम से पढ़ेंगे। बच्चों को कविता, कहानी, भावगीत आदि के माध्यम से ज्ञानवर्धक बातें जो है सिखाई जाएंगी ऑनलाइन माध्यम से। और इसके लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दो एप्लीकेशन लॉन्च किए हैं, आंगनबाड़ी केंद्रों के पर्यवेक्षण के लिए सहयोग एप्लीकेशन और बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई के लिए बाल पिटारा एप्लीकेशन। तो यहाँ से याद रखेंगे दोनों एप्लीकेशन, एक है बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई के लिए बाल पिटारा एप्लीकेशन और आंगनबाड़ी केंद्रों के पर्यवेक्षण के लिए सहयोग एप्लीकेशन। तो याद रखेंगे आंगनबाड़ी में जो पढ़ने वाले बच्चे होंगे वो भी अब ऑनलाइन मोड में पढ़ाए जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे उत्तर प्रदेश से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट योजनाएं और पहल जो कि साल 2022 में और 2021 में शुरू की गई हैं। तो दस्तक अभियान किस राज्य से संबंधित है? ध्यान रखेंगे यूपी से संबंधित है। किस लिए इसको जो है शुरू किया गया था? तो प्रदेश में संचारी रोगों को दूर करने के लिए इसको शुरू किया गया। अगली है एक जिला एक खेल योजना, ये भी हमारे यूपी से संबंधित है और इसके तहत क्या है, तो हर एक जिले से एक खेल को चुना जाएगा और उसे प्रोत्साहन किया जाएगा। ओडीओपी की तर्ज पर ही इस योजना को शुरू किया गया। संभव पोर्टल, ये भी यूपी से संबंधित है। डॉक्टर से सुनिए पहल, ये भी हमारे यूपी से संबंधित है। और डॉक्टर से सुनिए पहल ये क्या है, तो इसके माध्यम से भी लोगों को जो है रोगों के प्रति जागरूक किया जाएगा। एक तहसील एक उत्पाद योजना हमारी यूपी की है और इसका क्या है, तो एक तहसील पर जो है एक उत्पाद को चुना जाएगा। जिस तरीके से एक जिले पर एक उत्पाद को चुना गया था, उसी तर्ज पर अब एक तहसील पर एक उत्पाद को चुना जाएगा। कर्मचारी कैशलेस चिकित्सा योजना, मुख्यमंत्री मेधावी छात्रवृत्ति योजना, मुख्यमंत्री नगर सृजन योजना और पंचामृत योजना, ये सभी योजनाएं और पोर्टल हमारे प्रदेश से संबंधित हैं, तो ये आपको अच्छे से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, सुप्रसिद्ध हास्य कलाकार राजू श्रीवास्तव का निधन हो गया, ये किस शहर से थे?
तो दोस्तों, जो राजू श्रीवास्तव थे कॉमेडियन, ये हमारे यूपी से संबंधित थे और ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, कानपुर में इनका जन्म हुआ था। यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये जाने माने हास्य कलाकार थे राजू श्रीवास्तव, जिनका कल यानी कि 21 सितंबर को जो है निधन हो गया। दोस्तों, मशहूर कॉमेडियन थे राजू श्रीवास्तव, अब सभी लोग जो है इनको जानते होंगे और शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो इंडिया में और इंडिया के बाहर भी इन्हें जो है बहुत सारे लोग जानते थे। हमारे देश के सभी लोग जो है इनको जानते थे, क्योंकि देश में जो है कॉमेडियन के तौर पर ये एक बड़ा बड़े चेहरा थे। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, एक बड़ा चेहरा था इनका। तो हाल ही में इनका निधन हो गया है। एज कितनी थी? तो अट्ठावन साल की उम्र में इनका निधन हो गया। दोस्तों, पिछले लगभग डेढ़ महीने से यानी कि पिछले बयालीस दिनों से ये जो है अस्पताल में भर्ती थे। कहाँ पे भर्ती थे? तो दिल्ली के एम्स में ये भर्ती थे और वहीं पर इन्होंने अंतिम सांस ली है। एक महीने से अधिक समय पहले इनको जो है क्या हुआ था, तो दिल का दौरा पड़ा था और इसी वजह से वो अस्पताल में भर्ती कराए गए थे और लगातार ये जो है वेंटिलेटर पर इनका इलाज जो है वो चल रहा था। राजू श्रीवास्तव का जन्म कहाँ पर हुआ? तो कानपुर में, हमारे यूपी से संबंधित है, ध्यान रखेंगे। कानपुर में इनका जन्म हुआ था 25 दिसंबर उन्नीस को और 21 सितंबर 2022 को इनका निधन हो गया। दोस्तों, इनके बचपन में नाम सत्य प्रकाश श्रीवास्तव था, तो इस बात को आप लोग यहाँ से याद रखेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। मशहूर कॉमेडियन थे राजू श्रीवास्तव, इनका निधन हो गया है अट्ठावन साल की एज में। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, 21 सितंबर को जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। वर्ल्ड पीस डे कब मनाया जाता है? 21 सितंबर को पूरे विश्व भर में। इस दिन यूनाइटेड नेशनल जनरल असेंबली राष्ट्रों और लोगों के बीच अहिंसा, शांति और युद्ध विराम के आदर्शों को बढ़ावा देने का प्रयास करता है। इस साल की अगर हम थीम की बात करें कि अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस यानी कि वर्ल्ड पीस डे की थीम क्या रही, तो वो भी याद रखेंगे आप, end racism and build peace, यानी कि नस्लवाद खत्म करें और शांति स्थापित करें। ये साल 2022 की थीम है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस की। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस की अगर हम बात करें कि इसकी घोषणा कब हुई थी, यानी कि जो दिवस है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, ये कब घोषित किया गया था, तो याद रखेंगे साल 2001 में, साल 2001 में जो है इसकी घोषणा की गई थी अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के तौर पर। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने विश्व में पहली बार वन्यजीव आर्कटिक भेड़िए का सफलतापूर्वक क्लोन बनाया? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, चाइना ने। यहाँ पर आप इस भेड़िए की इमेज देख सकते हैं जो कि क्लोन के माध्यम से बनाया गया है।
दोस्तों बीजिंग स्थित जो चाइना का शहर है बीजिंग, तो स्थित सिनोजेन बायोटेक्नोलॉजी कंपनी ने दुनिया का पहला क्लोन वाइल्ड आर्कटिक वुल्फ यानी कि भेड़िए को पेश किया है। इसका नाम क्या रखा गया है? तो माया नाम इसका रखा गया है इस भेड़िया का, और ये अभी 100 दिन का है। इसका जन्म बीजिंग की एक लैब में हुआ है। आर्कटिक भेड़िए की क्लोनिंग, जिसे ध्रुवीय या सफ़ेद भेड़िया भी कहा जाता है, क्लोनिंग तकनीक के माध्यम से दुर्लभ और लुप्त प्रजाए प्रजातियों को बचाने में यह उपलब्धि मील का पत्थर मानी जा रही है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या आ, मामला है तो इसको थोड़ा समझते हैं। दरअसल दोस्तों विश्व में पहली बार यानी कि दुनिया में पहली बार आ, कोई क्लोन वाइल्ड आर्कटिक भेड़िया जो है पेश किया गया। यानी कि क्लोनिंग क्या है इस बात को समझेंगे। क्लोनिंग क्या है तो दोस्तों प्राकृतिक या कृत्रिम साधनों के माध्यम से किसी जीवों के उत्पादन की जो प्रक्रिया है उसको क्लोनिंग कहा जाता है। यानी कि प्राकृतिक और कृत्रिम साधनों के माध्यम से किसी जीव को बनाना क्या कहा जाता है, तो उसे जो है क्लोनिंग कहा जाता है। दोस्तों इसमें क्या होता है, आनुवांशिक सामग्री के साथ कोशिकाओं और ऊतकों का इसमें प्रयोग किया जाता है और इस तरीके से जो जीव है उसे उत्पन्न किया जाता है। दोस्तों क्या है दोस्तों ये जो क्लोन प्रक्रिया है ये क्यों विकसित की गई है और क्या इससे लाभ है? तो जो लुप्त लुप्त प्राय जानवर हैं उनको बचाने के लिए जो है 2020 में आर्कटिक भेड़िए की क्लोनिंग पर शोध शुरू किया गया था और दो साल तक प्रयास किए गए और उसके बाद आर्कटिक भेड़िए का क्लोन बनाया गया। अब दोस्तों ये जो भेड़िया बनाया गया, यहाँ पर आप इसकी इमेज देखेंगे तो ये जो भेड़िया बनाया गया है तो इसकी माँ क्या थी, एक कुत्ते की नस्ल की इसकी माँ थी। कुत्ते की नस्ल की जो जानवर था उसके माध्यम से जो है इस भेड़िए को उत्पन्न कराया गया है। तो यही प्रक्रिया क्या है, ये क्लोन प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से जो लुप्त प्राय लुप्त प्राय जानवर हैं उनको जो है किसी दूसरे जानवर के माध्यम से, यानी कि ऐसा जानवर होगा जो कि उस लुप्त प्राय जानवर की आनुवांशिक वंश का रहा होगा, तो ऐसे जानवर को इसमें चुना जाता है और उसके माध्यम से जीव का जो है उत्पन्न किया जाता है। तो अभी ये जो भेड़िया था कौन सा, वाइल्ड आर्कटिक वुल्फ, ये लुप्त प्राय प्रजाति थी और इसे जो है एक कुत्ते की नस्ल का जानवर था उसके माध्यम से जो है इसको उत्पन्न किया गया। तो याद रखेंगे आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। नाम क्या है इसका, तो माया इसका नाम है। और क्वेश्चन क्या रहेगा, तो किस देश ने विश्व में पहली बार वन्यजीव आर्कटिक भेड़िए का सफलतापूर्वक क्लोन बनाया, तो याद रखेंगे चाइना ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना द्वारा 19 सितंबर 2022 को किस नौसेना जहाज को सेवा मुक्त किया गया जिसने 32 साल तक अपनी सेवाएं दी थी? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, I N S Ajay P thirty four. दोस्तों जो I N S Ajay P thirty four क्या था, एक नौसेना जहाज था। इसे जो है 19 सितंबर 2022 को 32 साल की शानदार सेवा के बाद सेवा से मुक्त कर दिया गया। यह समारोह मुंबई के नेवल डॉकयार्ड में पारंपरिक तरीके से आयोजित किया गया। I N S Ajay तेईसवें पेट्रोल वेसल स्क्वाड्रन का हिस्सा था और 24 जनवरी 1990 को तत्कालीन यूएसएसआर में पोटी जॉर्जिया में कमीशन किया गया था। तो याद रखेंगे I N S Ajay P thirty four क्या है, तो ये एक नौसैनिक जहाज था जिसे अभी जो है सेवा मुक्त कर दिया गया। अगला है, भारतीय सेना ने 2023 की सेना दिवस परेड को किस क्षेत्र में स्थानांतरित करने का निर्णय लिया? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, दक्षिणी कमान में। दोस्तों भारतीय सेना ने जो अपनी वार्षिक सेना दिवस परेड है इसे दिल्ली के बाहर स्थापित स्थानांतरित करने का निर्णय लिया है और इसे 2023 में कहां पर आयोजित किया जाएगा, तो दक्षिणी कमान क्षेत्र में इसे आयोजित किया जाएगा। दरअसल दोस्तों क्या है कि 26 जनवरी के दिवस पर दिल्ली में जो राजपथ मार्ग है वहां पर जो सेना होती है वो परेड अपनी करती है। तो अभी क्या है कि 2023 में जो सेना है, भारतीय सेना, उसने अपनी परेड को जो है दिल्ली के बाहर स्थानांतरित करने का निर्णय लिया है और दक्षिणी कमान क्षेत्र में ये आयोजित की जाएगी साल 2023 में। सेना के अधिकारियों के अनुसार परेड अब अलग-अलग स्थानों पर बारी-बारी से आयोजित की जाएगी और प्रतिवर्ष इसके आयोजन की जगह बदली जाएगी। तो ये जो है फैसला लिया गया है भारतीय सेना में, तो याद रखेंगे आप 2023 में परेड कहाँ पे होगी, तो दक्षिणी कमान क्षेत्र में ये आयोजित की जाएगी। अगला है, किस भारतीय राज्य ने नीति आयोग की तर्ज पर राज्य स्तरीय संस्थान स्थापित करने की घोषणा की है? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, महाराष्ट्र ने। दोस्तों महाराष्ट्र में अब क्या है कि नीति आयोग की तर्ज पर एक राज्य स्तरीय संस्थान स्थापित करने की घोषणा की गई है और ये जो संस्थान होगा इसमें राज्य में स्वास्थ्य, कृषि, शिक्षा, पर्यावरण, रोजगार जैसे क्षेत्रों में भारी बदलाव लाने में मदद करेगी। दरअसल दोस्तों क्या है कि जिस तरीके से केंद्र में नीति आयोग है उसी के तर्ज पर ही एक राज्य स्तरीय संस्थान होगा जो कि महाराष्ट्र में इसकी घोषणा की गई है कि नीति आयोग की तर्ज पर ही महाराष्ट्र में भी जो राज्य स्तरीय संस्थान है उसे स्थापित किया जाएगा। दोस्तों इससे पहले हमारे प्रदेश में भी ऐसा कहा जा चुका है कि नीति आयोग की तर्ज पर यूपी में भी जो राज्य स्तरीय नीति आयोग है उसका गठन किया जाएगा। ठीक, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अब महाराष्ट्र में भी ऐसा कहा गया है। यहाँ पर महाराष्ट्र की बात है तो महाराष्ट्र के बारे में जानते हैं। कैपिटल क्या है? मुंबई। चीफ मिनिस्टर हैं एकनाथ शिंदे और गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी। दोस्तों मैप में महाराष्ट्र कहाँ पर है तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये मैप में महाराष्ट्र है। दोस्तों कई बार एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाता है कि ये कोई भी राज्य होगा कि ये किन किन राज्यों की सीमा को टच कर रहा है या इनमें से किस राज्य की सीमा को ये टच नहीं करता है। तो याद रखेंगे महाराष्ट्र जो है ये किन किन राज्यों की सीमा को टच कर रहा है, तो ऊपर की ओर मध्य प्रदेश है, गुजरात है, यहाँ पर आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ है, नीचे की ओर तेलंगाना है, कर्नाटका है और यहाँ आप छोटा सा राज्य देख सकते हैं गोवा। तो ये सारे राज्य हैं जो कि महाराष्ट्र की सीमा को टच करते हैं। दोस्तों महाराष्ट्र से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रिवाइज करेंगे।
तो देश की पहली मेडिकल सिटी इंद्रायणी मेडिसिटी ये कहाँ पर स्थापित की गई? तो यहाँ से आप याद रखेंगे कहाँ पे, पुणे, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के पुणे में जो है ये स्थापित की गई है, देश की पहली है। Statue of knowledge, statue of knowledge ये किसकी है? तो भीमराव अंबेडकर की ये प्रतिमा है और कहाँ पर स्थापित की गई? तो लातूर महाराष्ट्र में जो है ये स्थापित की गई है। ध्यान रखेंगे स्टैच्यू ऑफ नॉलेज किसकी प्रतिमा है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर की। अगला है देश की पहली वाटर टैक्सी शुरू कहाँ पर हुई है? देश की पहली वाटर टैक्सी, तो याद रखेंगे आप मुंबई में जो है देश की पहली वाटर टैक्सी शुरू की गई है। अगला है दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल ये कहाँ पर जो है शुरू किया गया? तो याद रखेंगे आप रेडियो अक्ष के नाम से शुरू किया गया था, कहाँ पे? नागपुर में। ध्यान रखेंगे नाम भी इंपॉर्टेंट है, रेडियो अक्ष। अगला है देश की पहली 100% डिजिटल बस सेवा का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो ये भी मुंबई में किया गया है। याद रखेंगे आप कहाँ पे किया गया है? मुंबई में किया गया है। अगला है पहला अतुल्य भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूजर सम्मेलन ये कहाँ पर हुआ है? तो ये भी कहाँ पे हुआ है? मुंबई में हुआ है, इसे भी ध्यान रखेंगे। खावती ऋण योजना तो ये कहाँ से संबंधित है? तो ये भी संबंधित है महाराष्ट्र से। मांझी वसुंधरा अभियान ये किससे संबंधित है? तो ये भी संबंधित है महाराष्ट्र से। तो ये सारे क्वेश्चन महाराष्ट्र से रिलेटेड हैं, अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हाल ही में ऑस्कर 2023 के लिए भारत की किस फिल्म को नॉमिनेट किया गया? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, छेलो शो। दोस्तों सिनेमा का जो सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है ऑस्कर अवार्ड, तो 2023 के ऑस्कर अवार्ड के लिए नॉमिनेशन जो है ये चल रहा है और इस साल भारत की एक फिल्म जो है इसमें नामांकित की गई है। ठीक है, ध्यान रखेंगे कौन सी फिल्म है? तो Chhello show, the last film show इसका अंग्रेजी में नाम है। तो ये गुजरात की फिल्म है, ठीक है, छेलो शो, इसको जो है इसमें नॉमिनेट किया गया है ऑस्कर 2023 के लिए। दोस्तों इस फिल्म के निर्देशक कौन है? इनका नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे पैन नलिन, ये इनका, ये क्या है, ये इसके निर्देशक हैं। दोस्तों भारत की ओर से आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में भेजने का फैसला किया गया है इस फिल्म को। ऑस्कर पुरस्कारों में अगर हम बात करें तो भारत की कौन सी फिल्म थी जिसने ऑस्कर पुरस्कार में जगह बनाई थी? तो आखिरी बार साल 2001 में जो आमिर खान की फिल्म थी लगान, इसने जो है अंतिम पांच में जगह बनाई थी और तब से लेकर के अभी तक ऑस्कर में कोई भी भारत की फिल्म जो है शामिल नहीं हुई है। अवार्ड की बात की जा रही है। अंतिम पांच में जगह बनाने वाली दो अन्य भारतीय फिल्में मदर इंडिया थी उन्नीस सौ अट्ठावन में और सलाम बॉम्बे उन्नीस सौ नवासी में। ठीक, तो ये चीज़ याद रखेंगे कि 2001 से भारत की किसी भी फिल्म को जो है ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित नहीं किया गया है। अभी जो है 2023 के लिए भारत की एक फिल्म को नॉमिनेट किया गया है। कौन सी फिल्म है? छेलो शो, और बाद में इसका जो है निर्णय आएगा कि किस फिल्म को जो है अवार्ड दिया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, देवेंद्र झाझरिया ने विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स प्रतियोगिता में कौन सा पदक हासिल किया? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, रजत पदक। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं पैरा एथलीट देवेंद्र झाझरिया। दोस्तों, जो भाला फेंक खिलाड़ी हैं भारत के देवेंद्र झाझरिया, इन्होंने मोरक्को में विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स प्रतियोगिता में सिल्वर मेडल यानी कि रजत पदक जीता। इन्होंने जो पैरा ओलंपिक हैं स्वर्ण पदक विजेता देवेंद्र, इन्होंने साठ दशमलव नौ सात, कितना याद रखेंगे, साठ दशमलव नौ सात मीटर दूरी पर जो है भाला फेंका है और सिल्वर मेडल जीता। दोस्तों, जो देवेंद्र झाझरिया ये तीन बार के पैरा ओलंपिक पदक विजेता हैं और भारत के ही अजित कुमार ने चौंसठ मीटर जेवलिन फेंककर स्वर्ण पदक जीता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे याद रखेंगे। ठीक, कौन सी प्रतियोगिता है? तो मोरक्को में आयोजित हो रही है विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स प्रतियोगिता। इसमें जो देवेंद्र झाझरिया हैं इन्होंने रजत पदक जीता है भाला फेंक में, और भारत के ही जो खिलाड़ी हैं अजीत कुमार, इन्होंने चौंसठ मीटर दूर भाला फेंका और गोल्ड मेडल जीता। तो दोस्तों, ये थे 22 सितंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये रहा कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चार पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट था बजरंग पुनिया, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे अनुरोध कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये रहा आज का क्वेश्चन, कौन सा राज्य एक जिला एक पर्यटन केंद्र योजना शुरू करेगा? इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.